डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, वैज्ञानिकों ने खोजा दुनिया का सबसे उत्तरी द्वीप। शोधकर्ताओं के एक समूह ने Greenland के तट पर एक निर्जन और अज्ञात द्वीप की खोज की है। वैज्ञानिकों द्वारा इस नए द्वीप का नाम Qeqertaq Avannarleq रखने का सुझाव दिया गया है, जिसका अर्थ ग्रीनलैंडिक भाषा में सबसे उत्तरी द्वीप है। यह नया द्वीप बर्फ के स्थानांतरित होने से उजागर हुआ है। इसकी खोज के साथ ही यह द्वीप अब पृथ्वी का सबसे उत्तरी क्षेत्र बन गया है। गौरतलब है कि इससे पहले उडाक नामक द्वीप को पृथ्वी के सबसे उत्तरी इलाके के रूप में चिन्हित किया गया था। उडाक द्वीप की खोज डेनमार्क के एक सर्वेक्षण दल ने 1978 में की थी। इस वर्तमान खोज के दौरान शोधकर्ताओं को लगा कि वे उडाक पहुँचे हैं, किंतु बाद में इस अनजान द्वीप का पता चला। यह द्वीप बहुत छोटा है, जिसकी चौड़ाई लगभग 30 मीटर है और इसकी चोटी लगभग 3 मीटर है। इसमें समुद्र तल की मिट्टी और मोरेन होते हैं, यानी मिट्टी, चट्टान और अन्य सामग्री जो ग्लेशियर द्वारा पीछे छूट जाती है और इसमें कोई वनस्पति नहीं होती है। शोधकर्ताओं के अनुसार यह द्वीप संयोग से खोजा गया है। गौरतलब है कि Greenland की बर्फ की चादर पर ग्लोबल वार्मिंग का गंभीर प्रभाव पड़ा है। आर्कटिक में क्षेत्रीय दावों का विस्तार इस बात पर निर्भर करता है कि क्या यह वास्तव में एक द्वीप या एक तटीय किनारा है जो फिर से गायब हो सकता है। साथ ही एक द्वीप को उच्च ज्वार के दौरान समुद्र तल से ऊपर रहना जरूरी है। डियर व्यूअर्स, इस टॉपिक को अंग्रेजी में देखने के लिए देखिए हमारा इंग्लिश यूट्यूब चैनल।